स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel YT learning education video में। आज हम आपके लिए भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर लेकर आए हैं। देखिए वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये हमने जो bhugol ke questions की सीरीज चला रखी है, ये आपके UPTET, SUPER TET और अदर स्टेट के TET के लिए, साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो उन सभी के लिए है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। पहला प्रश्न ये रहा, भारत व पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? अगर आपको पता हो इसका उत्तर तो आप हमें कमेंट बॉक्स में हमसे पहले ही बता सकते हैं। इसका जो सही ऑप्शन होगा बी होगा, सर सीरियल रेडक्लिफ ने। क्षेत्रफल के अनुसार निम्न राज्यों में से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? इसका जो सही ऑप्शन होगा बी होगा, यानी कि सिक्किम। सिक्किम क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा राज्य होगा। तीसरा प्रश्न ये रहा, हमारा सौरमंडल कौन सी आकाशगंगा में स्थित है? इसका सही उत्तर होगा सी होगा, यानी कि ऐरावत पथ में। कर्क रेखा भारत के किस शहर के पास से होकर नहीं गुजरती? इसका जो सही ऑप्शन होगा इलाहाबाद। इलाहाबाद के पास से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती। उत्तरी ध्रुव हमेशा प्रकाश में रहता है। आपको बताना है कि उत्तरी ध्रुव कब हमें प्रकाश में रहता है, इसके बारे में बताना है। देखिए इसमें जो सही ऑप्शन होगा बी होगा, 21 मार्च से 23 सितंबर तक। सरदार सरोवर परियोजना जिससे मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और rajasthan ये चार राज्य लाभान्वित हैं, किस नदी पर स्थित है? इसमें जो सही ऑप्शन होगा नर्मदा। सरदार सरोवर परियोजना जो कि नर्मदा नदी पर है और इसके जो चार राज्य लाभान्वित हैं उनको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। महान राजा मध्य रात में सरदार से मिला, सरदार से सरदार सरोवर, महान से महाराष्ट्र और मध्य से मध्य प्रदेश और रात से गुजरात, राजा से rajasthan हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आप इसको याद रखिएगा, इसके चार राज्य जो लाभान्वित हैं इस सरदार सरोवर परियोजना से। चलिए तो चलते हैं आगे। जीवमंडल के भाग कौन-कौन से हैं? इसका जो सही ऑप्शन तीसरा होगा, जीवमंडल के जो भाग होते हैं वो जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल तीनों ही होते हैं। एक ग्रह की अपनी कक्ष में सूर्य से अधिक दूरी को किस नाम से जाना जाता है? अपसौर। इसमें ऑप्शन सी सही होगा। देखिए अधिक दूरी पूछे तो आप अपसौर कहेंगे और कम दूरी पूछे तो उपसौर कहेंगे, याद रखिए।
सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट का तारा कौन सा होगा? इसमें सही ऑप्शन ए होगा, यानी कि प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ये वाला प्रश्न आप सभी के लिए होगा। आप सभी को बताना है कि किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। इसमें चार ऑप्शन दिए हमने, भारत, दूसरे में इटली, तीसरे में जापान और चौथे में ऑस्ट्रेलिया। जिसको भी इसका उत्तर पता हो वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र के द्वारा रेखांकित किया जाता है? देखिए, इसमें सही ऑप्शन पहला ही होगा, सिस्मोग्राफ के द्वारा भूकंपीय तरंगों को मापा जाता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।